और अब जयपुर से बड़ी खबर का रुख करेंगे, जहां अल्बर्ट हॉल और रामनिवास बाग में चूहों का आतंक लगातार जारी है और इसी के चलते इन दोनों ही स्थानों को दो दिन के लिए बंद रखा गया है ताकि रसायन का छिड़काव यहां पर हो सके। आज दूसरा दिन है, पर्यटक हालांकि परेशान हैं, प्रशासन पर भी कई सारे सवाल उठ रहे हैं कि पहले आखिर प्रशासन क्यों नहीं जागा और आज दूसरे दिन भी अल्बर्ट हॉल रामनिवास बाग बंद है। दो दिन बंद होने से राजस्व विभाग को भी भारी नुकसान। साथ ही जो क्षेत्र के लोग हैं या फिर जो रीजनल लोग हैं उन्हें तो खबर मिल जाती है, लेकिन बाहर से जो पर्यटक आते हैं और खासतौर पर अल्बर्ट हॉल म्यूजियम देखने घूमने आते हैं, उनके लिए कहीं ना कहीं ये भारी परेशानी का सबब, क्योंकि पहुंच जाते हैं और फिर देख ही नहीं पाते। और अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी मलखान मीणा लाइव हमारे साथ फिलहाल जुड़ गए हैं। मलखान, क्या कुछ तस्वीरें हैं? देखिए, दो दिन बंद और आज दूसरा दिन, राजस्व को तो नुकसान पहुंचा ही है, लेकिन पर्यटक भी खासा परेशान हुए हैं। क्या तस्वीरें फिलहाल वहां से?
देखिए बिल्कुल मनीषा, जिस तरह से अगर बात की जाए जयपुर का जो ऐतिहासिक जगह है जो पर्यटकों के लिए मानी जाती है अल्बर्ट हॉल और रामनिवास बाग, वहां पर जिस तरह से जो दो दिन के लिए बंद किया गया है, तो ऐसे में माना जा रहा है कि राजस्व विभाग को तो पूरा नुकसान हो रहा है, लेकिन दरअसल मैं आपको वो तस्वीरें दिखाऊंगा। ये ऐतिहासिक स्थल है, ऐतिहासिक पर्यटक स्थल है जहां पर दूर दराज से लोग यहां आते हैं और यहां पर जिस तरह से प्रशासन ने कहा कि चूहों का आतंक है, चूहों के आतंक को देखते हुए दो दिन के लिए बंद किया गया है, तो उसको देखते हुए काफी पर्यटक हैं जो बाहर से आते हैं उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। लेकिन आज दूसरा दिन है, एक दिन पहले यहाँ पर जिस तरह की जो चूहों जो चूहों का आतंक यहाँ पर हो रहा था, जमीन को खोद खोद रहे थे, वहीं अल्बर्ट हॉल को भी जो म्यूजियम है वहां तक चूहों का पहुंचना बताया जा रहा है। लेकिन तस्वीरें दिखाऊंगा कि जिस तरह से कल जो कार्रवाई की गई थी, कल जिस तरह की जो चूहों के आतंक को लेकर जो कार्रवाई की कि चूहों को कैसे हटाया जाए, कैसे मिटाया जाए, ये देखिए बिल्कुल जो केमिकल का जो छिड़काव किया गया था वहां पर आज जो आप तस्वीरें देख रहे हैं कि पूरी तरह से कुल मिलाकर ये कहा जाए कि जो रासायनिक उससे पूरी तरह से जो चूहे थे वो चपेट में आ चुके हैं। यानी कि कुल मिलाकर ये पार्क है, इस पार्क में देखा जाए जगह जगह जो चूहों के द्वारा खोदी गई बिल है वहां उनमें पूरी तरह से रसायन का छिड़काव किया गया था। आप देख सकते हैं एक एक बिल में यहाँ पर, तो ऐसे में ये जो।
बिल्कुल मलखान, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए और तस्वीरें दिखाने के लिए। तो आज अल्बर्ट हॉल और रामनिवास बंद का दूसरा दिन है, रसायन का छिड़काव फिलहाल वहां पर किया जा रहा है।